एक था राजा वे अपने प्रजा के सुक दुख का बड़ा ध्यान रखता था उसका मंत्री भी बहुत समझदार और अन्भवी था इसलिए राजा अपने मंत्री का बड़ा आदर करता था राज काच के हर मामले में राजा मंत्री से सलाह लिया करता था और मंत्री की राय के अनुसार ही काम किया करता था एक बार राजा शिकार खेलने गया साथ में मंत्री तथा अन्य सेवक भी थे शाम होने पर जंगल में ही डेरा डाल दिया गया राजा का परबंद अलग शिविर में था बाकी लोगों ने दूसरे शिवरों में रात बिताई जाडों के दिन थे आग और गर्म बस्तरों की विवस्ता पर भी राजा की आँख ठंड के कारण बहुत सुबह खुल गई उस समय चारों और काफी अंधेरा और कोहरा था बाहर किसी के गाने की आवाज सुन राजा ने तंबू की खिड़की की जाली हटा कर अश्चर से देखा की सामने वाले कुए पर एक आदमी केवल धोती तहने हुए कुए से पानी निकाल कर मजे में नहा रहा था काफी देर तक नहाने के बाद उसने अपनी धोती बदली और अपने साथ लाई दो हरी मूलिया कच कच करके खाने लगा नास्ता खत्म करने के बाद उस आदमी ने कलश में पानी भरा और गाना गाता हुआ वहां से चला गया राजा को जैसे अपनी आखों पर विश्वास नहीं हुआ क्योंकि गर्म कपड़ों में लिप्टे होने पर भी राजा को ठंड के कारण कपकपी छूट रही थी सुबह होने पर राजा ने मंत्री को भी अगटना सुनाई मंत्री को बहुत आश्चेरे हुआ उसने कहा महराज यदि सचमुष किसी आदमी यदि सचमुष किसी आदमी ने ऐसा किया है तो अब तक वह आदमी या तो ठंड लगकर मर गया होगा या जोर से ग्रस्त होगा इतनी ठंड में सुबा खुले में देर तक नहाने और उसके बाद मूली खाने पर कोई भी आदमी स्वस्त नहीं रह सकता राजा ने मुस्कूरा कर पूँचा मंत्री इस पर भी वह आदमी अगर इस समय स्वस्त हुआ तो तुम क्या करोगे मंत्री ने गंभीरता के साथ उत्तर दिया महराज अगर वह आदमी है तो ऐसा करने पर वह स्वस्त नहीं रह सकता वह जरोर बिमार पढ़ जाएगा अगर वह आदमी सुष्ट मिल जाए तो मैं अपनी गर्दन कटवा दूँगा हाँ अगर वह आदमी ही ना हो तब बात अलग है राजा ने फिर मुस्कुरा कर कहा मंत्री मुझे लगता है कि तुम्हारी बात गलत है क्योंकि मैंने अपनी आँखों से देखा है वह हमारी तुम्हारी तरह का ही आदमी है मंत्री गंभीर हो गया उसने कहा महराज अगर मेरी बात गलत निकले तो आप मेरा सिर कटवा दीजिएगा राजा भी गंभीर हो गया बोला अपनी बात याद रखना मंत्री मंत्री बोला जी हां महराज याद रखूंगा राजा ने उसी समय अपने सेवकों को निकट के गाउं में भेजा और उस आदमे के बारे में पूरी जानकारी लाने का आदेश दिया कुछ घंटों के अंदर ही राजा के सेवक उस आदमे को ढूंड कर राजा के पास ले आए उस समय मंत्री भी वहीं उपस्तित था राजा और मंत्री दोनों ने अश्चेर से देखा वह आदमे बिल्कु स्वस्त था उसको जुकाम तक ना था बुखार तो बहुत दूर की बात थी मंत्री की बात गलत सिद्ध होते देख राजा ने मंत्री को एक और अवसर देने का निश्चे किया राजा ने आदेश दिया आज यह आदमी रात को यहां शिविर में रहेगा कल सुबह उठकर इसे ठंड और खुले में उसी तरह नहाना होगा और नहाने के बाद फिर उसी तरह दो मूलियां खानी होगी अगर कल भी इस आदमी को कुछ ना हुआ और यह स्वस्त ही रहा तो मंत्री की बात गलत सिद्ध होने के कारण उसके वचन के अनुसार कल दिन में मंत्री का सिर्कटवा दिया जाएगा राजा के आदेश का पालन किया गया दूसरे दिन सुबह चार बजे उस आदमी को कुए पर पहले ही दिन की तरह पानी भर कर नहाना पड़ा नहाने के बाद उसने मूलियां भी खाई और नंगे बदन गेली धोती में ही शिवर में लोट आया उसकी तबियत बिल्कुल ठीक थी इस बार भी मंत्री की बात गलत निकलते देख राजा को क्रोध आ गया और उसने आग्या दी कि मंत्री का सिर्कटवा दिया जाए मृत्यू से पहले मंत्री ने प्रातना की की एक बार फिर उसकी बात सुन ली जाए मगर क्रोध में राजा ने कुछ ना सुना और मंत्री का सिर्कटवा दिया उसी शाम को शिकार यात्रा खत्म कर राजा राज महल लोट आए मंत्री का बारा वर्ष का एक लड़का था जो अपने पिता की ही तरह बहुत समझदार था जब उसे अपने पिता की अकारण मृत्यू का समाचार मिला तो क्रोध हर शोक से उसकी आँखों में आशु भर आए महराज आपने मेरे निर्दोष पिता का वद्ध करवाया है आपके लिए उचित था की मेरे पिता को मृत्यू दंड देने से पहले आप उनके साथ न्याय करते यदे मेरे पिता की बात गलत निकलती तब उनका सिर कटवाते राजा ने मंत्री पुत्र से कहा बालक तुम्हारे पिता की बात गलत निकली थी एक दिन नहीं दो डिन इसलिए उनका सिर कटवाया गया मंत्री के लड़के ने हाथ जोड़कर कहा महराज आप मुझे यह कहने के लिए छमा करें कि आप मेरे पिता की बात ठीक तरह नहीं समझ सके मेरे पिता सीधे सरल आदमी थे वे अपनी बात ठीक तरह से नहीं समझा सके और अपने सीधेपन के कारण अपने जीवन से हाथ धो बैठे उन्होंने जो कुछ आप से कहा था वैं बिल्कुल ठीक था आप मुझे अवसर दें मैं एक महीने के अंदर ही आपको और सारी राजसभा को दिखला दूँगा कि मेरे पिता की बात बिल्कुल सही थी मंतरी के बेटे के आत्म विश्वास को देख राजा ने कौतुहल के साथ उसकी प्रातना को स्विकार कर लिया और समस्त सेवकों को आदेश दिया कि मंतरी का बेटा महीना सवा महीना जो भी आदेश दे उसका ततकाल पालन किया जाए इस अवधी में मंत्री के बेटे की राज महल में रहने की विवस्था भी हो गई मित्रों कथा में बने रहें बहुत ही रोचक कथा है मंत्री के बेटे ने पहला आदेश दिया कि उसी आदमी को गाउं से मंगवाया जाए और उसे मेरे साथ ही महीना भर राजमहल में रखा जाए दूसरे ही दिन घुड सवार गाहों से उस आदमी को ले आए मंत्री के बेटे ने देखा उस आदमी के पास पहनने के लिए कपड़े नहीं थे उसने तदकाल आगया दी कि इस आदमी के लिए गर्म कपड़ों जूतों मोजों वा दस्तानों का प्रबंद किया जाए उसके कहने भर की देर थी थोड़ी ही देर में सब चीजों का प्रबंद हो गया यहां तक कि उसके सोने के लिए भी एक बढ़िया पलंग और नर्मवा गुदगुदे बिस्तर की विवस्ता हो गई गाव के उस आदमी को शुरू में तो ये सब चीजें बड़ी अटपटी लगी और उसे थोड़ी बहुत उलजन भी हुई मगर धीरे धीरे उसे बड़ा आराम और सुख मिलने लगा उसे अपने हाथ से कोई भी काम नहीं करना पड़ता था दोनों कर सदैव उसकी सेवा के लिए ततपर रहते थे वै भी धीरे धीरे उस राशी वैभोव और उस राशी भोजन में अनंद पाने लगा दिन भर अच्छे वस्तर पहने अच्छे भोजन करने और घूमने के अलावा उसे कुछ करना भी नहीं होता था शाम को वै घूमने निकलता तो उसे जरा भी पैदल ना चलना पड़ता शाही बग्गी में वै बजार जाता और उसी में महल लोटाता महीने भर के अंदर रिवरासी सुक्षिवधाओं का आदी हो गया वै भोजन समाप्त करने के बाद उसे हाथ धोने के लिए गर्म पानी की अवश्क्ता महसूस होने लगी महीना खत्म होते ही मंतरी के बेटे ने राज़ दर्बार में जाकर राजा से निवेदन किया महराज महीना पर पहले मैंने आप से कहा था कि मैं अपने सर्गवासी पिता की बात को सही सिद्ध कर दिखलाऊंगा अब समय आ गया है कि आप जाच कर लें कि मेरे पिता की बात सही थी या नहीं उस आदमे को मैंने गाउं में बुलवा रखा है वह यहीं राज महल में ही है आप से प्रातना है कि आप कल सुबह उसे खुले में ठंडे पानी से स्नान कर मूलिया खाने का आदेश दें और देखें कि उस पर इसका क्या असर होता है महराज ने सिर हिलाते हुए कहा हाँ मंत्री पुत्र हम जरूर देखेंगे कि उस आदमी पर ठंड में नहाने और मूलिया खाने का क्या असर होता है कल सुबह चार बजे हम राज महल के कुए पर मौजूद होंगे दूसरे दिन सुबह चार बजे राजा सभा के कुछ लोग और मंत्री पुत्र राज महल के कुए पर उपस्तित हो गए राजा की आग्या से उस आदमी को उसके बिस्तर से उठवा कर कुए पर बुलवाया गया और आदेश दिया गया की वह कपड़े उतार कर खुले में नहाए और उसके बाद मूलिया खाए राजा ने आईश्यरे से देखा की इस बार नहाते समय वह आदमी ठंड से काप रहा था और उसके दात किटकिटा रहे थे नहाने के बाद मूली खाते ही उसको छीकी आने लगी और उसकी आँखोवा नाक से पानी बहने लगा कपड़े पहन, राज महल में अपने कमरे में जाते ही उस आदमी को जवर आ गया और जब दस बजे राजवैद उसे देखकर राजदरवार में पहुँचे तो उन्होंने राजा से निवेदन किया कि उसे बुरी तरह ठंड लग गई है कई दिनों की दवाई और उपचार के बाद ही वह ठीक होगा और यदि उसका ठीक तरह उपचार ना किया गया तो यह भी संबव है कि शीत के प्रकौप से उसकी मृत्तिव हो जाए राजवैद की बात समाप्त होता ही मंत्री पुत्र ने हाद जोड़कर निवेदन किया महराज अब बताएं मेरे पिता की बात सही थी या नहीं राजा इस चेरे में डूबे हुए थे धेमे स्वर में बोले हाँ मंत्री पुत्र अब तो यही सही लग रहा है कि तुम्हारे स्वर्गवासी पिता ने उस समय जो कुछ कहा था वही सही था हमने बेकार हैं उनके प्राण लिये वह सच मुझे निर्दोस्त थे मगर मंत्री पुत्र यह हमारी समझ में नहीं आ रहा कि एक महिना पहले तो इस आदमे को खुले में ठंडे पानी से नहाते और मूलिया खाते कुछ नहीं हुआ अब एक महीने के अंदर ही नहाने पर एकदम बिमार कैसे हो गया मंत्री पुत्र ने सिर जुका कर कहा महराज एक महीना पहले यह आदमी था कहां यह तो पहाड था पहाड इस एक महीने में मैंने इसे आदमी बनाने की कोशिश की है जब आदमी बन गया तब मैंने इसे आपकी सेवा में उपस्तित किया और तब ठंड में नहाने वह मुली खाने पर इसका जो अंजाम हुआ वह आपने स्वेम देख सुन लिया है राजा चुपचाप मंत्री पुत्र की बात पर विचार करने लगे मंत्री पुत्र ने आगे कहा देखे महराज मेरे अनभवी पिता ने कहा था अगर वह आदमी है तो ठंडे पानी से नहाने और मूलिया खाने के बाद वह स्वस्त नहीं मिल सकता मेरे पिता ने बिलकुल ठीक कहा था उस समय वह आदमी नहीं था व्याक्षस था दैत्य था इसलिए इसे कुछ नहीं हुआ अब यह आदमी है इसलिए यह इतनी जल्दी आस्वस्त हो गया महराज या ना भूले कि जेवधारी आदमी को ही इश्वने महसूस करने की शक्ती दी है जो अनभाव कर सकता है अच्छा बुरा कड़वा मेठा गर्म सर्द हित अहित दुख सुख यश निंदा ला भानी वह आदमी है जो अनभाव नहीं कर सकता जिस पर गर्मी सर्दी दुख सुख हित अहित यश निंदा का असर ही नहीं होता वह आदमी नहीं पाशान है केवल आदमी बनने पर ही उसे अनभूती का यह गुण मिलेगा इस संसार में आपको अनेको व्यक्ति ऐसे मिलेंगे जो आदमी दिखते हैं मगर जो आदमी नहीं है और जब तक वे आदमी नहीं बनेंगे तब तक वे इश्वर के दिये अन्भूती के इस गुण से वंचित ही रहेंगे मंत्री पुत्र की समझदारी देख राजा बहुत प्रसन हुआ उसने उसके पढ़ने की उचित विवस्था की कुछ वर्ष बाद उसके पढ़ाई समाप्त करते ही राजा ने उसे पिता की जगा पर अपना मंत्री बना लिया मित्रों इसे कहानी का अगला भाग है मित्रों कथा कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईएगा और पूरी कथा और अगला भाग सुनने के लिए कमेंट में लिखिएगा जरूर देवाणी चैनल को सब्सक्राइब करकर रखिएगा दोस्तों आपको अख़ता कैसी लगी अपने विचार और सुझा कमेंट में जरूर दें हमारी कथाओं को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें हमारे कथाओं को शेयर जुरूर करें जिससे लोगों को अच्छा गयन प्राप्त हो जैये श्रीराम भक्तो